National Conference और PDP की। मुझे बताइए, अगर इसराइल कोई हिंदू कंट्री होता तो ठीक है, वहाँ भारत उसको सपोर्ट करके शायद वोट बैंक की सियासत यहाँ कर देता। कितने ज्यूज़ या कितने यहूदी भारत में रह रहे हैं जिनके लिए देश के प्रधानमंत्री रिलीजियस कार्ड खेलते हैं। एक रियलिटी है और हकीकत है, भारत कभी दहशतगर्दी का सपोर्ट नहीं कर सकता, आतंकवाद का सपोर्ट नहीं कर सकता, वो चाहे जिस रूप में हो, चाहे वो organisation के रूप में हो, चाहे वो किसी कंट्री के रूप में हो, क्योंकि भारत पिछले बत्तीस साल से खुद दहशतगर्दी का शिकार रहा है। क्रॉस बॉर्डर terrorism की बार बार बात की और बार बार इंटरनेशनल फोरम पर नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि दुनिया के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अगर कोई है वो एक कट्टरपंथी है और दूसरा दहशतगर्दी, और दहशतगर्दी आलमी इंसानियत के लिए ख़तरा है। ये इंटरनेशनल लेवल पे बार बार देश के प्रधानमंत्री जनाब नरेंद्र मोदी जी ने बात की है। आज अगर फ़लस्तीन और इसराइल में जो कुछ आज हो रहा है, जिस तरह से <clears throat> आज देख सुबह सुनने में भी आया है किसी हॉस्पिटल पे हमला हो के वहाँ जो आम पाँच सौ नागरिक है जो वहाँ मार डाले गए, वो दुख होता है। लेकिन अगर आप इसकी बेस देखेंगे, अगर आज गाज़ा पट्टी में आम शहरियों को मारा जाता है, आम शहरी कहीं शिकार हुए हैं, वो Humaas जैसी जो टेरर organisation उनकी वजह से इंटरनेशनल कम्युनिटी ने जिस तरह से लश्कर तैयबा, हिज़बुल मुजाहिदीन, जैश मोहम्मद को दहशतगर्द तंजीम करार दे, इसी तरह Humaas को भी और हिजबुल्लाह को भी दहशतगर्द तंजीम करार दे, दे दिया है। अगर रिलीजियस सेंटिमेंट्स के साथ कोई यहाँ खेल रहा है और रिलीजियस कार्ड यहाँ खेल रहा है, वो PDP है और वो National Conference है, क्योंकि उनको पता है जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट और जम्मू कश्मीर के लोग Palestine के साथ हमदर्दी रखते हैं, इसलिए उन्होंने जो अपनी ज़मीन जो खो चुके हैं उस ज़मीन को वो ढूंढने के लिए आज वो खुल के दहशतगर्द organisation को नज़रअंदाज करके वो सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, Palestine और जो इसराइल का वो जो कंट्रोल चल रहा है, जो वो बड़े बहुत बहुत पुरा पुराना है और भारत के हमेशा दोनों कंट्री के साथ अच्छे ताल्लुकात रहे, चाहे वो इसराइल हो चाहे वो Palestine हो, और वहाँ देश के वज़ीर आज़म गए भी हो, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रहे। लेकिन हमें उस जड़ तक जाना चाहिए। दहशतगर्दी की सपोर्ट किसी भी हाल में नहीं होना चाहिए, चाहे वो दहशतगर्द गर्दी किसी organisation के रूप में हो या किसी कंट्री के रूप में, दहशतगर्दी को कंडम करना, और भारत कभी भी किसी दहशतगर्द तंजीम को सपोर्ट नहीं कर सकता।